हेलो गाइस, आज मैं एक हेल्दी रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जो साउथ इंडिया में बनता है, जो बहुत ही टेस्टी होता है और आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, आप खुद भी इंजॉय कर सकते हैं। साउथ इंडिया का ये फेमस डिश है। तो सबसे पहले मैंने इसमें कुकिंग ऑयल डाला है। कुकिंग ऑयल में आप कोकोनट ऑयल या रिफाइंड ऑयल का यूज़ करें, करिए तो उससे अच्छा रहेगा। आप इसमें मस्टर्ड ऑयल बिल्कुल भी ना डालें और घी डाल दीजिए या तो उसे भी टेस्टी बनेगा। तो मैंने इसमें सूखे हुए मिर्ची डाल दिए हैं अपने स्वाद के अनुसार और इसमें आप चने का दाल एक चम्मच डाल देंगे, एक चम्मच आप उड़द का दाल डाल देंगे और थोड़ी सी मैंने मूंगफली भी डाला है। वैसे साउथ में मूंगफली नहीं डालते पर मुझे अच्छा लगता है तो मैंने डाल दिया और ख़ासकर मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो थोड़ा सा हेल्दी होना चाहिए। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, उसे और भी हेल्दी हो जाएगा। फिर इनको डाल के अच्छे से आपको फ्राई करना है। जब ये पक जाए थोड़ा सा तब अब मैं इसमें काजू डालूँगी। काजू बहुत जल्दी से कुक हो जाता है, रोस्ट हो जाता है, इसलिए काजू को मैंने लास्ट में डाला है। काजू डालने के बाद थोड़ा सा फ्राई करने के बाद फिर मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालूँगी। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा सा इसमें कलर आता है तो बहुत अच्छा सा लगता है। इसके बाद मैंने पके हुए चावल डाल दिए हैं। पके हुए चावल डाल के इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये बहुत ही जल्दी सा बन जाता है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। मुझे तो बहुत ही पसंद है और मेरी फैमिली में भी सभी को पसंद है, तो इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ ताकि आप भी अपने फैमिली में एक चीज़ और भी ऐड कर सकते हैं, कुछ नया चेंज कर सकते हैं। फिर आप इसमें स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे और देखिए नमक मिला दिया है मैंने, तो एक नई डिश आपके लिए रेडी हो गया है। और नमक के बाद आप इसका मेन इंग्रेडिएंट्स क्या आता है, नींबू। ये लेमन राइस है तो मैंने नींबू को काट के इसका रस निचोड़ लिया था। अब मैं अच्छे से उसे मिक्स कर दूँगी। तो मिक्स करने के बाद ये आपका तैयार हो गया। आप इसे गर्मा गर्म भी खा सकते हैं या कहीं जा रहे हैं सफ़र में भी खा सकते हैं, इसे ले जा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी सा तैयार हो गया। आप इसमें किशमिश, काजू, बादाम जो भी मन के वो भी डाल सकते हैं, उसे और भी हेल्दी हो जाएगा और देखने में भी और भी सुंदर लगेगा। तो देखिए ये बहुत ही टेस्टी सा तैयार हो गया। मैं तो जा रही हूँ खाने, और अगर आपको भी खाना है तो आप बस जल्दी जल्दी से बना सकते हैं। जब भी आपके घर में थोड़ा सा चावल बने उसका भी आप ट्राई करके देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो दोस्तों खाओ पियो एंजॉय करो, हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करो। Bye bye.